Hello coders, uh, this is your Tarun Bhaiya from this side and now we learn in this video about function as a return. मतलब इस वीडियो के अंदर देखेंगे कि हम फंक्शन को रिटर्न कैसे करते हैं ओके इस वीडियो के अंदर क्या देखेंगे हम लोग फंक्शन को रिटर्न कैसे करते हैं। सी पहले फंक्शन एज अ रिटर्न का हम एक थोड़ा सा वो देखेंगे इसका डेफिनेशन कि एक्चुअल में ये होता क्या है कैसे काम करते हैं इसका मतलब क्या होता है फिर थोड़ा सा थोड़ा सा अपन कोड पे चलेंगे okay see function as a return का मतलब होता है कि आप एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन के रूप में रिटर्न कर सकते हैं। मतलब कि आप एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन के फॉर्म में, दूसरे फंक्शन के फॉर्म में रिटर्न कर सकते हैं। मतलब कि एक फंक्शन के अंदर एक और फंक्शन डिफाइन किया जा सकता है और फिर उस इनर फंक्शन को बाहर एक्सेस किया जा सकता है। मतलब कि एक फंक्शन के अंदर हम एक दूसरे फंक्शन के फॉर्म में रिटर्न कर सकते हैं। मतलब एक फंक्शन बनाया, उस उस फंक्शन के अंदर हम लोग एक और फंक्शन को दूसरे फंक्शन के फॉर्म में रिटर्न कर सकते हैं। मतलब कि एक फंक्शन के अंदर एक फंक्शन डिफाइन किया जा सकता है और फिर उस इनर फंक्शन को बाहर से एक्सेस हम लोग कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम, मैं एक छोटा सा कोड लिखता हूँ about how to pass function as a return. हम फंक्शन को रिटर्न कैसे करते हैं, तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन बनाऊंगा और उसका नाम रखूँगा मल्टीप्लायर, मल्टीप्लायर। उसके अंदर एक मैं पैरामीटर पास करूँगा फैक्टर नाम का। ओके, मल्टीप्लायर पैरामीटर नाम का फैक्टर, एक फैक्टर पास करूँगा और ये रिटर्न करेगा एक इनर फंक्शन। ये क्या रिटर्न करेगा, एक इनर फंक्शन, इनर एक इनर फंक्शन ये रिटर्न करेगा। रिटर्न क्या करेगा, एक फंक्शन करेगा जिसका नाम क्या होगा, जिसका नाम होगा इनर, इनर फंक्शन। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, एक्स एक पैरामीटर पास कराऊंगा और ये क्या रिटर्न करेगा, ये रिटर्न करेगा x into factor, x into factor, ये रिटर्न करेगा एक्स इंटू फैक्टर। और मैं क्या करूँगा कि सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, एक ब्रैकेट लगाना था। हाँ, तो मैं यहाँ पे क्या रिटर्न क्या करूँगा, एक फैक्टर मैंने यहाँ पर रिटर्न कर दिया। ओके, अब क्या करूँगा, अब कि इसको एक बार मैं रिटर्न कर लेता हूँ। रिटर्न इनर फंक्शन को मैं क्या करता हूँ, एक बार इससे बाहर रिटर्न कर लेता हूँ।
मैंने क्या किया? अभी तक इस कोड में क्या क्या हुआ? Here I will explain this code अभी तक इस कोड में क्या हुआ कि मैंने एक आउटर फ़ंक्शन बनाया। उसके अंदर एक पैरामीटर पा, पा, पास करा है फैक्टर नाम का। इसके अंदर एक और इनर फ़ंक्शन बनाया। उससे मैंने रिटर्न क्या करवाया? एक्स इंटू फैक्टर मैंने रिटर्न करवाया। तो अभी तक का ये पूरा का पूरा सिनेरियो है अभी तक कोड का ओके अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा? यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाऊँगा कॉन्स्ट डबल के अंदर असाइन करूँगा मल्टीपल मल्टीप्लायर मल्टीप्लायर को मल्टीप्लायर को, और इसके अंदर एक आर्गुमेंट पास कराऊँगा, करा दूँगा टू। अभी बताऊँगा बताऊँगा कि ये कोड एक्चुअल में क्या लिख रहा हूँ, कैसे लिख रहा हूँ, बताऊँगा। डोंट वरी एक और बनाऊँगा मैं वेरिएबल कॉन्स्ट जिसके अंदर उसका नाम रहेगी रिज़ल्ट उसके अंदर वैल्यू क्या असाइन करूँगा? डबल को किसके थ्रू? फाइव के थ्रू। फाइव कर दिया, अब कंसोल डॉट लॉग प्रिंट करूँगा। कंसोल डॉट लॉग रिज़ल्ट तो मेरा क्या रिज़ल्ट आना चाहिए? Five into two is equal to ten हमारा रिज़ल्ट होना चाहिए। देखते हैं कंसोल में जाकर क्या आता है रिज़ल्ट। शायद दो दो लाइव सर्वर ऑन हो गया। Okay got it inspect console या we got ten हमने, हमें क्या मिला कंसोल के अंदर? टेन मिला। यहाँ पे ये कुछ कोड कैसे काम कर रहा है मैं थोड़ा समझाता हूँ। यहाँ मल्टीप्लायर फ़ंक्शन एक आउटर फ़ंक्शन है। ये एक आउटर फ़ंक्शन है जो कि एक पैरामीटर फ़ंक्शन लेती है, जो कि एक पैरामीटर लेती है। इसके अंदर एक और फ़ंक्शन है इन, जो कि जिसका नाम मैंने इनर फ़ंक्शन रखा है। ये एक और पैरामीटर एक्स लेती है। ओके, अब ये क्या कर रहा है, जो एक्स को फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके रिटर्न करेगा। ये क्या करेगा रिटर्न, फंक्शन इनर फंक्शन जो है ये क्या करेगा रिटर्न, एक्स को फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके रिटर्न करेगा यहाँ पे। ओके, तो क्वेश्चन ये है कि हमें यहाँ पे डबल नेम आया कहाँ से, ये फंक्शन आया कै, कैसे मिला? तो ये ऐसे मिला कि जब आप मल्टीप्लाई टू को कॉल करेंगे, जब मैं मल्टीप्लाई टू को कॉल करता हूँ तब मल्टीप्लायर फंक्शन एक नया फंक्शन रिटर्न करता है। तब मल्टीप्लायर फंक्शन क्या करेगा, एक नया फंक्शन रिटर्न करता है। और हम उस फंक्शन को हमें और हम उस फंक्शन को हमने क्या किया, डबल नाम से स्टोर किया है। मतलब जब मल्टीप्लायर टू जब मल्टीप्लायर फ़ंक्शन टू के साथ कॉल हम करते हैं, तब ये क्या करता है? बाय डिफ़ॉल्ट एक फ़ंक्शन रिटर्न करता है और उस फ़ंक्शन को हमने क्या किया? डबल नाम से हमने स्टोर किया है। तो क्वेश्चन ये भी आता है कि मल्टीप्लायर फ़ंक्शन एक नया फ़ंक्शन कैसे और क्यों रिटर्न करता है? हम लोग डबल को कैसे फ़ंक्शन मान रहे हैं? मतलब यहाँ पे क्वेश्चन आता है क्या कि मल्टीप्लायर फ़ंक्शन एक नया फ़ंक्शन कैसे और क्यों रिटर्न करता है और हम लोग यहाँ पे डबल को फ़ंक्शन कैसे मान रहे हैं? तो इसका आंसर मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा with the help of this statement. हमने सबसे पहले क्या किया, इसको थोड़ा सा मैं साइड में ले जाता हूँ उधर, या सॉरी इसको थोड़ा छोटा करता हूँ, वेट, शायद आपको आप लोग को विजिबल होगी मे बी, इतना ठीक है, okay it's fine. First line में, में हमने क्या किया है, फ़र्स्ट लाइन का स्टेटमेंट पढ़ते हैं। ये एक फ़ंक्शन है जो एक पैरामीटर फैक्टर लेते हुए एक और फ़ंक्शन इनर फ़ंक्शन को रिटर्न करता है। पहले क्या कर रहा है, ये एक फ़ंक्शन है जो कि फैक्टर पैरामीटर लेके एक और इनर फ़ंक्शन को रिटर्न करता है। अब इनर फ़ंक्शन देखना क्या कहते हैं, इनर फ़ंक्शन का डेफिनेशन क्या कहता है, इनर फ़ंक्शन ये एक और फ़ंक्शन होता है जो फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके रिज़ल्ट को रिटर्न करता है। एक और फ़ंक्शन है जो कि फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके रिज़ल्ट को रिटर्न कर रहा है। Okay, that's good, that's good. अब हमने क्या किया, फ़ंक्शन कॉल मल्टीप्लाई टू। अब हम यहाँ पहुँच गए, हमने यहाँ पे क्या किया, एक फ़ंक्शन को कॉल किया है, मल्टीप्लाई फ़ंक्शन को कॉल किया। तो मतलब क्या, जब आप मल्टीप्लाई टू को, जब आप मल्टीप्लाई टू को कॉल करते हैं, जब मैं मल्टीप्लाई टू को कॉल करता हूं तब क्या होता है, तब फैक्टर की वैल्यू टू हो जाती है। ओके, ऑटोमेटिकली, क्योंकि मैंने इसके अंदर एक आर्ग्यू पास किया है, इस पैरामीटर इसको कर रहा है एक्सेप्ट, तो फैक्टर की वैल्यू टू हो जाती है ऑटोमेटिकली। या दैट्स गुड. अब क्या हो रहा है, अब इनर फ़ंक्शन के साथ एक साथ डिफाइन होकर ये टू के साथ मल्टीप्लाई करके रिजल्ट करता है। ओके, मतलब क्या हो रहा है, ये इनर फ़ंक्शन एक साथ क्या कर रहा है, ये इनर फ़ंक्शन एक साथ डिफाइन होकर ये टू के साथ मल्टीप्लाई करके रिजल्ट रिटर्न करता है। ठीक है, ये इनर फ़ंक्शन क्या करता है, अब इनर फ़ंक्शन के साथ एक साथ, अब इनर फ़ंक्शन के साथ एक साथ डिफाइन होकर ये टू के साथ मल्टीप्लाई करके रिजल्ट करता है। ओके, मतलब ये इनर फ़ंक्शन जो है ये एक साथ इसके साथ टू को मल्टीप्लाई करके हमें रिजल्ट रिटर्न करता है। अब देखते हैं रिटर्न वैल्यू क्या कहती है। तो रिटर्न वैल्यू इनर फ़ंक्शन में क्या होता है, return value multiplier function inner function को रिटर्न करता है। ओके, मल्टीप्लायर फ़ंक्शन क्या, मल्टीप्लायर फ़ंक्शन किसको रिटर्न करना है, ओके इनर फ़ंक्शन कर रहा है, दैट्स गुड. अब क्या हो रहा है, यानी कि जब मल्टीप्लायर को कॉल करते हैं तो वो एक्चुअल में आपको इनर फ़ंक्शन मिलता है। ओके, हम जब मल्टीप्लायर को इसको टू को टू ऐसे देके कॉल करते हैं तो मुझे एक्चुअल में क्या मिलता है, इनर फ़ंक्शन। इनर फ़ंक्शन में क्या क्या है, एक्स इंटू फैक्टर है। अब क्या होता है, फ़ंक्शन इज असाइनमेंट होता है। फ़ंक्शन असाइनमेंट क्या कहता है, const double is equal to multiplier two. जब आप मल्टीप्लायर टू को कॉल करते हैं आप उसका रिटर्न वैल्यू इनर फ़ंक्शन को डबल नाम से एक वेरिएबल में स्टोर करते हैं। मतलब कि जब मैं मल्टीप्लायर टू को कॉल करता हूं वो क्या आता है, इनर फ़ंक्शन हमें रिटर्न करता है। हम इनर फ़ंक्शन को मैंने क्या किया, इस डबल नाम के वेरिएबल के अंदर मैंने स्टोर कर दिया और आप उसका रिटर्न वैल्यू इनर फ़ंक्शन को डबल नाम से डबल नाम से एक वेरिएबल में स्टोर कर दिया। ओके, अब डबल वेरिएबल एक फ़ंक्शन को रेफर करता है जो कि इनर फ़ंक्शन है। अब ये भी क्या कर रहा है, ये भी अब एक फ़ंक्शन को रेफर कर रहा है जो कि इनर फ़ंक्शन है। मतलब इसकी भी वैल्यू हम इसके बराबर कर दिए जो कि इनर फ़ंक्शन है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये फाइव है, ऑटोमेटिकली किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, फैक्टर से। और फैक्टर जो है मतलब ऐसे देखे डबल है, ये किसके बराबर है, इनर के बराबर, तो इनर फ़ंक्शन के बराबर ये हो गया। अब जो ये है मतलब जो डबल है ये इनर फ़ंक्शन के बराबर होता है कि हम रिजल्ट को डबल दे सकते हैं, ऑब्वियसली दे, दे सकते हैं क्योंकि रिजल्ट भी एक तरह से रेफर करेगा डबल को। और डबल के अंदर क्या हो रही है ऑपरेशन, डबल क्या है यहाँ पे, डबल यहाँ पे इनर फ़ंक्शन है। इनर फ़ंक्शन के क्या के अंदर क्या हो रही है ऑपरेशन, एक्स इंटू फैक्टर हो रहा है। तो एक्स इंटू फैक्टर जो है, एक्स की वैल्यू फाइव हो गई और फैक्टर की वैल्यू टू हो गई, तो फाइव इंटू टू हमारा रिजल्ट क्या आएगा कंसोल पे, हमारा रिजल्ट कंसोल पे आएगा टेन। सो आया हुआ टेन। आई होप कि ये फ़ंक्शन एज अ रिटर्न आपको समझ में आई होगी। अगर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होगी तो प्लीज़ कमेंट ही मैं कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा इसको अपडेट करने की और फिल्टर तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूँगा। Okay, thank you.